गुड मॉर्लिंग सर नमश्टा बल्ला सर कुछ पूछना चाहते हैं आप पूछिए सर मेरा क्वेस्टन सर आप से यह था जैसे परगार कि हम वट्सैप के उपर देखते हैं और हमारे पास बहुत से मैसेज आते हैं कि यह जो बच्चे जो इलेक्ट्र होमेपैथिक का कोर्स जो है कर रहे हैं यह कहते हैं पर हम एलेक्ट्र होमेपैथिक में पचास इंजेक्शन या सो इंजेक्शन जो हैं वो लाउड है लगाने तो इसी विशे के बारे में हमारे कुछ जो स्टूडेंट्स हैं सी मैं सीडी के वो भी लगाता इंजेक्शन के बारे में जो हैं कि दोस्तो ऑफ्लेंट्रोपेफ्थी के आंपने बहला सर। वो 35 इंजेक्शन जो एलेक्ट्रोपेथी वाले हैं उनकी बात कर रहे हैं और CMACD वाले IV डिप और जो एलोपेथी के इंजेक्शन हैं उनके बारे में बात कर रहे हैं प्वार सारे इंसिट्यूशन कहते हैं कि जो इंजेक्शन है हूँ ऐलोपेटी के बारे कहते हैं हमारे एलेक्ट्रोपेथी में इंजेक्शन है तो उन सभी का मैं रिस्पेक्ट रिस्पेक्ट फुली उनके जो विचार हैं उपीनियन हैं उनको हाथ जोड़ के नमन करता हूँ अब मैं कुछ बताना चाता हूँ आपको कि जो लोगों ने आइवी ड्रिप दी MBBS, MD, Doctors, Foreign Countries में तो उन से क्या गलती होने जा रही थी है और पेशेट कैसे बचा है जा भी क्वालीफाइड डॉक्टर से गलती हो नहीं जी इंजेक्शन या एवी ड्रिप में तो एक अलेक्ट्रोपैथी वाला पी तो अलेक्ट्रोपैथी मेडिसन स्ट्राइल इंवायर्मेंट में दे रहा एंप्यूल में डालके चाहे वो अल प्यूल जो बनता है वो एक बार कट मार के बनता है और वाइल बनती है मल्टीपल डोस तो जो रिसर्च कहती है वो आपके सामने दो केस परस्तुत करूंगा आप अंदाजा लगा लीजिएगा कि वाटर दा हैजर्ड ऑफ इंट्रविनस थ्रैपी इंट्रविनस थ्रैपी क क्या हैजर्ड है अलाकि एलेक्ट्रोपेथी वाले तो बिचारे समकुटेनिया इंट्रमस्कुलर वाली बात कर रहे थे तो बताना चाहेंगे क्योंकि जब तक मैं यह नहीं बताऊंगा कि किसी चीज में रिस्क कितना है जैसे हम कहते हैं कि डबल बनी स्कीम आपके पैसे द तो उसमें रिस्क और कितना फ्रडूलेंट चीज है तो कितने डबल मनी स्कीम वाले इस दुनिया में रहे और बाग गए तो सुनी है द्यान से अब सर फोकेस करेंगे मेरे पर तो इंट्रविनस थ्रैपी हैजर्ड के बारे में बात कर रहे हैं इंट्रविनस फ्रूड्स है इंट्रविनस थ्रैपी आम तोर पे जरूरी हो गई है लार्ज कंट्री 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 कंट्रोलर कोशिश करते हैं कि वो बेक्टिरिया से फ्री हों स्ट्राइल हों पाई रोजन से फ्री हों पाईरोजन को होता है बखार ना हो जाए गया फार्जान इस ऐसे पार्टी कल रहा है जो की बखार करते हैं जो कि पर्टिक्शन थिक्त9 कन्ट्ट 3 कंट्रोल डियर कंप congestion इस एकूरेट उन आइवी से बहुत कम इंजेक्शन करते हैं तो यह शो करता है कि क्वालिटी कंट्रोल बहुत ज्यादा है बट दिर इस रीजन तो फियर मगर डरने की बात है तेट प्रसीजर डिजाइन तो डिटेक्ट पर्टिकुलों मैटर जैसे की फंगस जैसे फफूंदी ब्रैट के ऊप हैं बहुत इनएडिक्वेट हैं गार्वन एंड गनर नाइटीन सिक्टी थी नाइटीन सिक्स्टी फोर में यह उनोंने बात कही और मिस सैप डू अकर एक्सिडेंट जरूर होते हैं हावेवे डू टू हूमन एरर की वज़ा से बैट साइड पे अब्जेक्ट काल की लड़की थी और प्राइमी ग्रेविडिया प्रेगनेंट थी और उसने एक हेल्थी इंफैंट नवजाज शिश्यू को जनब दिया सफर्डे पोस्पार्टम हेमरेज तो उसको डिलिवरी के बाद हेमरेज ब्लीडिंग हुई लगबक ग्यारा सो एमेल दो बिंस अब उसके बाद देखा गया क्वालिवाइड डॉक्टर या नर्स तवारा कि बोटल क्रैक थी आइवी वाली एंड फ्ल्यूड कंटें दी क्लंप्स ओफ ग्रीन फंगस तो उसमें ग्रीन फंगस वफुद्धी थी सबसिक्वेंटली उसको कल्चर किया गया और क्वाप कर दी गई और और उसको हॉस्पिटल में एड्मिट किया गया अब्जर्वेशन और ट्रीटमेंट के लिए और रैवल हर जन्र करडीशन वाज नो शुरू में उसकी जन्र करडीशन अलारम वाली नहीं थी एग्जामीनेशन किया गया उसका टेंपरेचर 97 डिग्र कि फार नाइट था पुल्स रेट वन फॉर्टी पर मिनट आई बीपी वन फॉर्टी ओवर हंडड़ था हर चैस्ट एंड हाट साउंड वार नॉर्मल उसके दिल की आवाज और चैस्टी आवाज नॉर्मल थी नो एम नॉर्मल्टी वाल फाउंड कोई भी पेड में को डर्मा स्पीसिस तीन दें के बाद कल्चर में आया रूम टेंपरेचर में हर वाइट ब्लड काउंड उसकी टी एलसी जिसको टोटल लीकोसाइड कहते हैं वह आई 26 जार पर माइक्रो लीटर और 96 परसेंट नाइटी सिक्स परसेंट पॉली मॉफ यानी की निउट्रों फ को दी जाएगे यहां पर मैं कहता हूं यह एज्युकेशन के लिए वीडियों है निकलेमर हाहां कि आप कता इव भी हमारी वीडियों का पर्योग नहीं करेंगे कलिनि के लिए आप अपनी कलिनिशन फ्रणी को करैं यह एज्चिशन वीडिवाइफ फार्माकॉलेजि सब्सक्राइब तो पॉइंट पची मिलीग्राम पर केजी बोडी वेट के पार दे के साफ से स्लो ड्रिप प्रसेंट डेक्स्ट्रों में चला दी गई और शी वाज ट्रिटिट इप एंफिसलिन उसको एंफिसलिन दी गई 250 मिलीग्राम है इसके इलावा शिक्स आर लिए और नेक्स दे अर टेंपरिचर वाज उस अगले दिन टेंपरिचर 100 डिग्री था और शी कंप्लेंड ऑफ फीलिंग फीवरिश हाइटक होगा उसकी बॉडी में पेन हुआ फिजिकल एग्जामिनेशन रिवीर्ड नथिंग कुछ नहीं आया और अडिमिस्ट कि फर्दर वीक चलती रही 24 आर्ज लेटर शीवाज एफेबराइल का मतलव है उसका बखार चला गया एंड शी फैल्ट मच बैट और ब्लड पाउंट इसकी आगया और जो वाली मॉर्फ ते न्यूट्रों सी कराया तो 68 परसेंट आए हर ब्लड यूरिया क्योंकि किड्नी इसे भी असर होता है फंगस का 24 मिली ग्राम पर अंडर्ड अमल आया और उसका लीवर फंक्षिन टेस्ट एजी ओटी नॉर्मल आये इसका थोड़ा साथ एजी ओट इसका और हर सीरम बिली रूबिन वाज 0.3 मिली ग्राम पर अंडर्ड अमल अब देख लीजिए आप सीरम बिली रूबिन 0.3 यानि की लीवर बे भी एफेक्ट हुआ अलकलाइन फॉस्पटेज 16.8 का यूनिट आया थाइमोल टर्बीडिटी तीन यूनिट आया जिंक टर्बीडिटी तीन यूनिट आया सेकंड बर्ल ब्लड कल्चर टेकन आफ्टर दी अड्मिस्टेशन एंफो ट ट्राइकोडर्मा आपको ट्राइकोडर्मा की एंड में वीडियो में दखाएंगे मैं 39 येर ओल्ड मूमें एक और आई उसको इड्मिट किया गया लंबो सैक्रल स्पाइन की फ्यूजन थी यहां पे उसके मन के जुड़े हुए थे शी हैड सफर्ड लो बैक एक 15 साल से सो ठी लिरकवरी रूम ऐनास्सेजिया वाले ने नोटिस किया गी बोटल गूकोस लाइन सेट अप वो क्रेक है आई भी डिट वाली ग्रैक है वो कौनसी गूकोस लाइन वाली एंड गटेने फू स्माल वाइट क्लंब उसमें वाइट किलंप हैं अद्टिस वाज सब्सीक्व था पेशेंट वाज टीटिटीट विद एंफोट्रेसिन भी एंफोट्रेसिन भी दिया गई सेम डिजेज पॉइंट पचीज मिली ग्राम पर केजी पर डे एंड़ सेमीज अड्मिशन वेजन अड्मिस्टेशन वाज उस नो अधर एंटिबाइटिक्स वार गिवन उसको कोई एंपिसलीन न दिया गया ब्लड कल्चर लिया गया थ्रैपी कमेंस्ट फेल टू ग्रोध अफंग जब दुबारा उसका ब्लड कल्चर किया गया तो वो स्ट्राइल लिया गया नेक्स देड़ पेशेंट फैल वेल अपार्ट उसको लेंग्स में थोड़ा सा पेहन था प्रिकल ग्लोबलर क्लस्टर सिंगल सेल कुनीडिया वासीन तो ट्राइको डर्मा के कुनीडिया कुनीडिया होते हैं उपर एसेक्स और बनते हैं और दूसरे खेंज में ब्रश हैट्स नजर आए जब माइक्रोबायोजिस्ट ने नोट किया किसके पैंसीलियों स्पीसिजि और इंविच डिस्कुंटेंग साथ 20 माइक्रो जी ओफ्डॉग वर प्लेस्ट ऑन नियों इनोगेटिड ब्लाइगर प्लेट ब्लाइगर प्लेट क्या होते है कल्च को बीडियों होते है जिस पे हम इनो कुल करते है कल्चर इजिसे पता लगता है डिसकेशन डिसकेशन इंफ्यूजन दिया गया ऐसे ही सपोर्ज का रिजॉपस और एस्पर जिलस पीसिस जो कि लंग्स की बिमारी फंगस करता है तो रिजॉपस दे दिया गया experimental बेज़ पे वो भी फंगस है और एस्पर जिलस पीसिस दे दिया गया हैवी इंफ्यूजन और कुछ दिन में वो एजर्वर मर गए एक्सपेरिमेंटल लेवल पे चिक इवान एड बेकर ने 1958 में ये रिसर्ट इवान एड बेकर ने देखा कि एंफो ट्रेसिन भी ट्रीट्मेंट इस कमेंस्ट विदिन ओर्स ऑफ इंफेक्शन एसपरजिल स्पीसिज और पैतोजानिक फॉर माइस ये चूयों के लिए पैतोजानिक हैं एंड इजेक्टिड इंट्रविनर्सी प्रडूसिंग लेजन ये इस सेंटर नर्वस सिस्टम में भी लेजन पैदा कर देते हैं इंट्रविनर्स इंफेक्शन इंट्रविनर्स पीशिज यहां पर रिंवाम हो जाते हैं इस इस जैसे उपर डिसकास किया गया था उसमें यह चीज डिसकास की गई तो दोस्तों के इंडाइडा क्या होता है एक तरह का फंगस है तो उसके जो एसेक्सवल स्पोर्स हैं वो कितना नुक्सान पचा सकते हैं और उसके बाद एक चीज और चीज देखी गई कि अब नॉर्मली जो बॉटल्स हैं यह बॉटल्स का जो रबड होता है उसमें बबल आ जाते हैं कि और्गनीजम में सक्ट इंटू बॉटल थू माइनूट सेल्फ सीलिंग उसकी सीलिंग में फॉल्ट है अब अलेक्ट्रों पर थी में किस बंदे के पास एक करोड जा पचास लाग का यूनिट होगा जो इंप्यूल को सील करेगा अब इंप्यूल में कहीं बी स्टाइल वाटर में डिस्टिन वाटर में अगर कहीं फंगर्ट चला गया तो अलेक्ट्रों पैथी वाली जो मेडिसन हैं प्यूल वाला इंजेक्शन वह तो आप अंदाजा लगा सकते कि हमारे को glamorous लगता है injection electropathy में और वो क्या अंदाजा लगा सकता है अब उसकी rubber autoclave cycle में भी जा सकता है वो possibility of contamination from stopper is worthy of comment तो गार्वन ने यह चीज बताई थी कि montospora and alternate area species और rupture of gas bubbles in rubber stopper during sterilization installation के दुरान rubber stoppers में bubbles जाने की वज़ा से यह होता है तो दोस्तों montospora यह भी एक fungus है आर्टर नेरिया यह भी एक समगस है candida यह भी fungus है यह पैंसीलियम बोला वह भी fungus है और trichoderma वह भी fungus है दोस्तों इसमें summary क्या बनती है summary यह बनती है कि fluid contaminated with fungus जिसमें भी fungus होगा फफूंदी होगी स्ट्राइल नहीं होगा solution चाहे water for injection हो चाहे स्ट्राइल water हो चाहे लेक्टर हो पे ठीक है injection हो चाहे cmscd वाला कह रहा हो कि मैंने injection लगाना है मैंने उसको पहले बता दिया कि अगर स्कूटर पे जाओगे तो घिरोंगे कहीं पे तो चोट आप भी खाओगे दूसरे को भी कार पे जाओगे तो दूसरे बंदे पे चड़ा दोगे तो दोस्तों अपनी लिमिट पेचानी है fluid contaminated with fungus was inadvertently administered intraven to patient गलती से दो patients को बगार चेक किये चला गया इन बोट इंस्टारी बोटल वास cracked दोनों में bottle crack थी however intact bottle can also show visible sign of growth intact bottle में भी fungus सकती है बोट पेशेंट वाइट इंफो ट्रेसिंट भी उन दोनों को एफो ट्रेसिंट भी दिया गया research के मताबक एम्मेच रोबर्सन ने यह चीज़ बताई थी there was completed recovery it says that art photos used for सभी intravenous therapy में जाने बाज़े waters को inspect करना चाहिए चाहिए वह water लाए चाहिए प्यूल है चाहिए वाइल है it is pleasure to thank the clinician clinician जो clinician ने सच दी है हमारे को that is intravenous therapy hazards उनके असी हम जो हैं शुकर गुजार हैं जिन्होंने हमारे जो students हैं चाहिए वो mbbs वाले हैं bds वाले हैं चाहिए वो bms bhms वाले हैं चाहिए cms bms वाले हैं चाहिए pharmacist हैं नर्सिस हैं उनको एक दिशा दी कि ऐसे ऐसे fungus blood culture में पता लगते हैं तो कि naturally blood culture क्यों किया जाता है blood culture इसलिए किया जाता है कि माल लीजिए कि आपके खून में बहुत कम growth है वो नहीं आएगी नजर microscope के नीचे तो microbiologist क्या करता है वो fungus के अलग अलग dishes में जहां पर जैसे मालो ट्राइकोडर्मा का मालो दूसरा पैंसीलियों का उनके खाने वाली चीज रख देता है उस temperature पर और उसकी growth बढ़ जाती है जब growth बढ़ जाती है तो उससे वो microscope में नजर आता है फिर उस पे दवा डाल के दिखी आती है उसको sensitivity कहते है जिस दवा से वो मरेगा तो ज्यादा मरेगा उसके आगे फ्री पॉस्टिव जिससे कम मरा डबल पॉस्टिव जिस पे बहुत कम से हमें पता लगता है तो अगर आपने नहीं पढ़िए तो आज ही पढ़िए इससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि हमारी मेडिसन जो दी हुई है वो बलाइंड को नहीं दे रहे हम बगाया टेस्ट किये तो युएससे एंग्लेंड में कोई टेस्ट ही नहीं होता कोई बंदे को ट्रीटमेंट ही नहीं दी जाती फैरा सिटमोल दे के छोड़ दे पहले इन्वेस्टिगेशन करा हो हमारे यहां पर एंटिवाइटी का बोल बाला ज्यादा है एंटिवाइटिक देदी उसके बाद टेस्ट कराया गया तो विडाल भी नेगटिव आएगा तो दोस्तों कल्चर एंड सेंस्टिविटी का बहुत रोल है इंट्रविनस थ्रैपी में फंगस हो सकता है आप प्लेक्ट्रो पैथी वाला बच्चा अगर वो कहता है जी हमारे पैंती इंजेक्शन है हमारे रेमेडिज में तो यह द्यार रखे की जो मैनिफेक्ट्रिंग कर रहा है अभी तक कोई रेगुलेटरी बाड़ी ड्रग एंड कास्मेटिक एक्ट में तो पाइरजन्स दो गया तो इसका मतलब किसी जिन्दगी से नहीं खिलवार कर सकते तो हमें इस चीज में भी मैं आगे वीडियो बनाऊंगा कि जो